आज जामनगर महानगर में सुब़ जो मेरी माटी मेरा देश एवं शहीद समारक का जो लोकारपन था उसकारिक्रम को लेके आज सुब़ से एक वीडियो सारे सोशल मीडिया पर मीडिया पर चल रही है मैं उसी दिशा में अपनी तरफ से अज जो हुआ उस विशे में एक सपष्टता आपके समक्स रखना चाहती हूँ आज का चूप वीडियो था वहीडियो भारतिय जन्दापाटी एक शिस्तबंद पार्टी है एक पारिवारिक महाल में पारिवारिक वातारण में पार्टी के सबूत करते हैं और सब एक दूसरे की स्च्रेंथ हैं हम सब एक दूसरे के लिए पूरक है, जहां पे सब कहीं न कहीं, किसी न किसी शेत्र में, पार्टी को और मजबूत करते हैं और लोगों को, जो पार्टी के उद्देशिया हैं, वो सेवा के माधियम से उन तक पहुचाते हैं। माधियम से बताना चाहती हूं आपको, कि जो वीटियो क्लिप है, उससे ज्यादा इस विशय में और कुछ बाती नहीं है, एक परिवार में जैसे मिसंडेस्टेंडिंग होती है कहीं, और मिसंडेस्टेंडिंग में थोड़ा सा ज्यादा रियक्शन होता है, उस रियक्शन के अलावा, और कोई बात नहीं है, और मेरी जो वहाँ पर भूमिका थी, वो भूमिका मैं समझी चुकी थी कि कहीं मिसंडेस्टेंडिंग है, कहीं थोड़ा ओवर रियक्शन भी है, तो मेरी जो भूमिका थी, वो हमारे जो मेयर है, बीना में कुटारी, वो हमारे लिए हमारे सबके बुजूर्ग हैं, हम सबके मातर्शक भी हैं और हमारे शेहर के प्रतम नागरी के इसके अलावा भी पार्टी के काफी सीनियर कार्यकता है जिन्होंने पार्टी में बहुत योगदान दिया है तो मेरी जो भूमिका थी, वो भूमिका मेरी बड़ी बहन का एक सन्मान बना रहे और साथ में मेरी छोटी बहन रिवाबा को भी मैं शान्त करूँ क्योंकि मुझे पक्का पता है कि वो कोई misunderstanding का शिकार बनी और उन्होंने जो वहाँ पे खलकासा, उनका अधिकार है गुसा दि का सकते हैं, तो मैं उनको भी शान्त करूँ, उस वैसे प्रहतन मैंने मेरे द्वाराज सुबह किये गए, तो उसमें इसके अलावा इस विशह में और कोई बात नहीं है, जो भी माते चल रही है, अलग-अलग कि इन्होंने ये कह दिया, इन्होंने ये कर दिया, उन्होंने इसलिए किया, मुझे लगता है, उतना समय हमारे पास नहीं था, हमने शहीदों को पुषपांजली अरपन करने के बाद सीधे, हमने जो वहाँ पे तक्ति थी उसका अनावरन किया, तक्ति का अनावरन करने के बाद हम एक ग्रूप फोटो के लिए जब आ गया है, तो जो आ मैं आपनी तरफ से पुष्टी इस बात को लेके आपकी बीच रखूं, इसमें जो आप देख सकते हो, उसके अलावा और कोई बात नहीं है, वो ऐसी कोई चर्चा नहीं थी, ऐसा कोई विशही नहीं था, कहीं कोई misunderstanding अवश्य हुई है, और उस misunderstanding का जो reaction है, वो हलका साथ दे में मजबूती से, हम फिर से ऐसे ही अपनी कभी कहीं नाराजगी व्यक्त करते हुए, कहीं खुशी व्यक्त करते हुए, साथ मिलके, लोगों को साथ जोड़के, और मजबूती से आगे बढ़ेंगे.